दोस्तों, वर्ष 2018 को लेकर आपके मन में अनेक प्रश्न उठ रहे होंगे। यह वर्ष आपके लिए क्या लेकर आएगा, जीवन के किस क्षेत्र में उन्नति और खुशहाली होगी और किस क्षेत्र को सुधारने की आवश्यकता पड़ेगी, समस्याओं का समाधान प्राप्त करने के लिए क्या उपाय करने होंगे। यह तो केवल कुछ ही प्रश्न हैं और भी न जाने कितनी जिज्ञासा आपके मन में उत्पन्न हो रही होगी। इसी जिज्ञासा को शांत करने के लिए हम आपके लिए लाए हैं rashifal 2018, जो आपके प्रश्नों के उत्तर आपको देगा और सुख समृद्धि प्राप्त करने में सहायक रहेगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और पास में जो घंटी का निशान है उसे दबा दीजिए ताकि Serv Gyaan Sampan यूट्यूब चैनल की तरफ से कोई भी रोचक जानकारी की सूचना सबसे पहले आपको मिले। आइए जानते हैं नववर्ष 2018 में सभी राशि के जातकों का राशिफल कैसा होगा। वैदिक ज्योतिष पर आधारित भविष्यफल पढ़ने के बाद आप साल 2018 में होने वाली सभी प्रकार के घटना दुर्घटना से पूर्व में ही परिचित हो जाएंगे और आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप नए वर्ष की पूरी योजना बनाने में सफल रहेंगे। यह भविष्यवाणी चंद्र राशि, लग्न तथा वैदिक ज्योतिष के आधार पर की गई है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। साल 2018 में मेष राशि के जातक के लिए शुरुआत में मंगल सप्तम तथा अष्टम भाव में होने से पारिवारिक जीवन में समस्या आएगी। धैर्य तथा क्रोध पर नियंत्रण रखे, स्वतः समाप्त हो जाएगी। गुरु की लग्न पर दृष्टि होने से विवेकपूर्ण निर्णय से घर का माहौल ठीक बना रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टि से बहुत अच्छा नहीं है। फरवरी मार्च में एक्सीडेंट हो सकता है। कैरियर की दृष्टि से यह वर्ष बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपकी इच्छा पूर्ति होगी। यदि विवाह करना चाहते हैं तो यह शुभ अवसर है। संतान के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी हो सकती है। माता से संबंध बनाकर रखने में आपकी भलाई है। अपने मन की बात माता के साथ शेयर कर सकते हैं। पिता के साथ विचारों की लड़ाई हो सकती है, अतः सावधान रहें और वाद विवाद से यथासंभव बचें। आय में भी वृद्धि होने की प्रबल संभावना है। लंबी यात्राएं से लाभ हो सकता है। सितंबर के बाद से आय में अपेक्षाकृत कमी होगी। आप दूसरों का दिल जीतने में कामयाब रहेंगे। मेष राशि के लिए इतना ही। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।